नमस्कार स्वागत आप सभी का आप देख रहें न्यूज 18 मधप्रदेश 36 गर्ड बैहूं अपरना मौज़म कौन है दवा का दानव जिहां दवाएं जो जन्दगी बचाती हैं दवाएं जो बीमार व्यक्ति को स्वस्त कर देती हैं लेकिन कुछ दानव ऐसे भी हैं जो नकली दवाओ का धंदा कर रहे हैं जिनकी वज़ा से कई लोगों की जान पर बनाती है 36 गर्ड में भी ऐसा ही धंदा चल रहा है जहां अस्पताल में दवा नहीं जहर मिल रहा है और वो जहर 8 लाक मरीजों को खिला दिया क्या सोचिए मरीजों को कितना साइड इफेक्ट हुआ होगा दवा के दानव की आज पूरी कहानी आपको बताएंगे कहां से जुड़े हैं तार और किन अस्पतालों में भीटा जा रहा है दवा के नाम पर ये जहर इस रिपोर्ट में देखिए खटिया दवा सप्लाई का खेल अधिकारी भर रही हैं जेब ये दवाई नहीं जहरीला फंदा है जहां देखो गड़ा ही गड़ा जिस विभाग में देखो दानव बैठा है जो लोगों की जिंदगी से खेल रहा है ऐसे ही दानव दीमार व्यक्ति के साथ खेल रहे हैं उनकी जिंदगी से खिलवाड कर रहे हैं सरकारी अस्पतालों में अमानक दवा यां भीजी जा रही है और ऐसा ही एक मामला 36 गड़ से सामने आया जहां 36 गड़ मेडिकल कॉपरेशन द्वारा घटिया दवा सप्लाई का खेल सामने आया यानि जो दवा सरकारी अस्पतालों में मरीजों को बांटी गई वो जान बचाती नहीं वलकि जान लेती है सरकारी अस्पतालों में नकली दवा CGMSC कर रहा अमानक दवा सप्लाई सेफी डॉमिक्स और लिवो सित्रीजिन दवा को लेकर शिकायर Central Drugs Standard Control Organization West Zone मुंबई के डॉक्टर भीमरा वंबेटकर अस्पताल में Central Store को 27 दिसंबर को पत्र जारी किया था जो 12 जनवरी को पत्र अस्पताल प्रबंधन को मिला इसमें दवा के सब स्टेंडर्ड होने की बात कही गई आनन फानन में CGMSC ने सभी सरकारी अस्पतालों को दवा वापस करने के लिए पत्र रिखा सोचे कितना बड़ा भ्रष्टाचार का खेल जारी है जो 36 गड़ में खेला जा रहा है अब इस पर BJP नेता ने कहा कि ये कॉंग्रेस की सरकार नहीं है सचेत हो जाएए जहां देखो गड़ा इगड़ा है गोटाला है दो दवा खरीदी में अधिकारी लिप्त है जो अमानक दवा खरीदी रहे हैं वो सचेत हो जाएए कि ये कॉंग्रेस सरकार नहीं है अब इसका मतलब समझ लीजिए कि जाँच की आँच जिस पर भी पहुँचेगी उसकी खैर नहीं CGMSC के GM तकनीक हिरेन पटेल ने बताया कि दवा मान फार्मा सप्लाई की गई थी अब दवा अमानक पाई गई है कंपनी को ब्लैक लिस्ट करने की कार्रवाई कर रही है नहीं किया जाता है किस प्रकार की मिली भगात है इसके लिए एक सतत निग्राणी प्रणाली होने की जरूरत है तादो हैं मरीजों को सरकारी अस्पतालों में अमानक दवाएं न मिले दवाईयों में अलग-अलग side effects हैं, हम किस बिमारी के लिए कोई दवाई दे रहे हैं, जैसे कि पैरा सिटामल हो गया, या फिर गेस की दवाई हो गया, पेंटोपरोजोल, ओमेपरोजोल, अगर हम इसको दे रहे हैं, तो वो उस बिमारी पे काम न करके, गेस की दवाई का काम न करके, lose motion diarrhea, और कभी-कभी इतना घातक allergic reaction होता है, कि हम उसको control भी नहीं कर पाते हैं, और सामने वाला patient का death कर जाता है, इसलिए हम को यह चाहिए कि कभी भी हमारे नजर में, अगर सब standard level की दवाईयां अगर दीखें, तो उसको तुरंद नश्टी करन करना चाहिए, और सर पूचिए ये धंधा कब से चल रहा था, और कितनों की जान खत्रों में होगी, दवा के दानों पर कारवाई कभ होगी, बड़ा सवाल, आकाश शुकला, राइपोर नियूज जी तो दानों के क्या वोतों ने जेब भरने से मतलब है, वो इसलिए दवा के नाम पर किसी को भले ही मौत क्यों न बाट रहे हो, और इस तरह से ये पूरा नेक्सिस काम कर रहा था, और अधिकारी भी अपनी जेब भर रहे थे, वो इस मामले के सामने आने के बाद, 36 गर के काम ब्यारी जैसेवाल ने जांच के बाद कड़ी कारवाई करने की बात कही है। निर्धारित हम किये हैं, वो काम उसका उस रूप में होना चाहिए, इसकी समिच्छा भी करेंगे, पहले क्या हुआ तो मैं नहीं बता सकता, परन्तु आगे हम सतत मोनेटरिंग सभी छेत्रों में करेंगे।